नमस्कार दोस्तों मैं आराधना और मेरे पडिवार चैनल के तरफ से आप लोग का हैपी नीव यार और आप लोग नया साल के बहुत अच्छे रहिए और स्वस्त रहिए और ये है मेरे आज के रेसीपी आलू छोट छोटा काट के लिए हूँ और पनीर ये दोनों काट लिया हूँ और ये पनीर को मैस कर दिया हूँ हाथ से एकदम और ये टमाटर काट के रखी हूँ और साथ में हरा मिर्ची कदुकस कर लिए हूँ और ये प्याज है तीन चार प्याज काट लिए हूँ एक प्याज कदुकस कर लिए हूँ और ये आद्रक है कदुकस कर लिए हूँ और ये तीन चार लसुन के टुकड़ा है उसको भी कदुकस कर लिया हूँ और ये मटर है फ्रीज में रखी थी फ्रीज में से निकाली हूँ इसको पानी से धोके रख दूनगी और इधर करई में तेल गरम हो गिया है इसमें मैं पनीर फ्राय कर लूँगी हल्का फ्राय करूंगी ज्यादा लाल नहीं करूंगी दोस्तो आप लोग का अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कॉमेंट और और सेयर किजिए और नाया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तो ये इसमें थोड़ा सा मैं नमक दे दूँगी स्वाध अनुशर और थोड़ा सा हल्दी दे दूँगी तक कि कलरफूल मेरे पनीर फ्राई हो जाए अब मैं इसको अच्छी तर से चला लूँगी चला के ये फ्राई करूँगी दोस्तो मेरे चैनल को वीडियो बनाते मेरे साल होने जा रहा है दोस्तो कोई प्रोग्रेस नहीं है दोस्तो आप लोग सला दीजिये कॉमें बनाओ मैं ताकि वीडियो थोड़ा सपोर्ट किजी आप लोग दोस्तों ये पनीर मेरा फ्राय हो गया हलका फ्राय हो गया अब मैं निकाल लूँगी उसी प्लेट में इस प्लेट में पनीर था उसी प्लेट में मैं सारा पनीर को निकाल लूँगी दोस्तों सारा पनीर मैंने निकाल लिया अब इसी करहाई में मैं इसी करहाई में तेल नहीं डालूंगी इसी में आलू डाल के फ्राइ कर लूंगी दोस्तों कम तेल खाईए और स्वस्त रहिए इसी में मैं आलू को फ्राइ कर लूंगी इस आलू में भी थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल दूंगी ताकि फ्राइ होने में अच्छा लगे देखने में थोड़ा कलरफूर हो जाए इसको चला लूंगी अच्छी तरह से और नमक डालने से नमक भी इसमें आ जाता है नमक का स्वाध तेस्ट आ जाता है इसलिए नमक डालके हल्दी डालके थोड़ा फ्राइ करती हूं इसी में मतर डाल दूंगी अलू मतर दोस्तों सागत में फ्राय हो जाएगा अब इसी के ऊपर से मैं थोड़ा सा कच्चा प्याँच फ्राय कर लूँगी दोस्तों इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है आप लोग एक वार बना के देखिएगा मेरे तरीका से एकदम घरेलू तरीका से बना रही हूँ मैं बहुत कम तेल मसाला से बना रही हूँ बहुत टेस्टी लगेगा बना के देखिएगा अब मेरे आलू मतर फ्राय हो गिया अब मैं इसको निकाल लूँगी दोस्तो इसी थाली में लखा हुआ था आलू उसी थाली में मैं निकाली हूँ आप थोड़ा सा तेल देखे कराई में ये शौप है थोड़ा जीदा है चेत पत्ता है और दो इलाइची है इलाइची को फोड़ लिया हूँ फोड़ के डाल दिया जब ये तरकने लग तो इसमें मैं प्याँज डाल दूँगी दोस्तो ये लशून है थोड़ा सा इसको भी डाल दिया और ये प्याँज डाल दिया प्याँज को अब मैं डालने के बाद चला लूँगी थोड़ा दोस्तो प्याँज को अची तरह से गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राई करूंगी ये जो कद्दुकस कर रखी थी प्याँज उसको भी मैंने डाल दिया वो बाद में डाली क्योंकि वो कद्दुकस किया हुआ है वो जल्दी फ्राई हो जाएगा अब मेरे प्याँज फ्राई हो गया है देख रहे हैं आप लोग कोल्डेन ब्राउन हो गया है इसी मैं थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी दोस्तो मैं लाल मिर्च पाउडर तो सब्जी में नहीं डालती हूँ लेकिन वीडियो वानाने के लिए डाल रही हूँ ताकि सब्जी थोड़ा देखने में अच्छा लगे लाल मिर्च थोड़ा हल्दी डाल दिया एक चम्मच दोनों को चला लूँगी तेल में मिक्स कर लूँगी पे आज के साथ और उसके बाद मैंने इसमें डाल लूँगी अद्रक कद्दुकस करा हुआ था उसको डाल दिया डालने के बाद अच्छी तरह से चला लिया मिक्स कर लूँगी थोड़ा पानी डाल दूँगी ताकि शूखा मसाला जो डाल देए हूँ वो जले ना थोड़ा सापनी डेल के चला लूंगी नोंगी त्यूभाइल सब्सके बाद मैं धनियाई पौड़र ढाल देऊ हूँ धनियाई पौड़र एक चमच लौड़ दिया उसके बाद हिल्दी पौड़र राल दिया एग चमच और यह थोड़ा जेरा पौड़र है अब इसको ये थोरा से धनियाम पाउडर और थोरा से डागल दिया डेर चम्माज धनियाम पाउडर डाली हो दोना मिलाक्या अब इसको मेक्स कर लूंगी अच्छी तरह से ये मसाला दोस्तो फ्राई हो गया है देख रहें आप साइड से तेल छोड रहा है अब जो फ्राई किया हुआ मटर और आलू था उसको डाल दिया डालने के बाद अच्छी तरह से चला लूंगी दोस्तो अच्छी तरह से चला लूंगी ताकी अच्छी तरह से मसाला चारा आलू और मटर में मिक्स हो जाई थोड़ा देर बाद 5 मिनीट बाद ये जो टमाटर और हरी मिर्ची रखी ती उसको डाल दिया डालने के बाद mix कर लूँगी दोस्तो टमाटर तीन टमाटर था medium size का अब अपने हिसाब से डाल सकते हैं टमाटर मिर्ची अच्छी तरह से चला लूँगी चलाने के बाद अब mix हो गया है पाच मिनिट चलाने के बाद अब इसमें नमक डाल दूंगी स्वाद अनुशार और जितना आप जो है सूखा या तरी वाला बनाना चाहते हैं उसे आप से नमक डाल दीजिए और साथ में जो पनीर मिक्स करके रखी ती हांसे मैस करके उसको में डाल दिया डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी दोस्तों ये मैस करके पनीर जो डालने से तरी जो है थोड़ा सा गारा हो जाता है आप मैं पानी डाल दूँगी पानी डाल के चला लूँगी अच्छी तरह से मिक्स करके दोस्तों आप इसको थोड़े देर पकने दूँगी ढक दूँगी थोड़े देर बात देखिए दोस्तों कितना अच्छा सबजी देखने में भी कितना स्वाधिस्ट और शुन्दर लग रहा है देखके ही लग रहा है कितना अच्छा बना है सबजी आलू देखिए दोस्तों थोड़ा सा टाइट है आलू थोड़ा सीजा नहीं है अभी अब थोड़ा पकने दूँगी इसको यह है कस्तुरी कस्तुरी मेथी इसको भी डाल दिया इसको डाल के मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से अब थोड़ा सा पानी और डाल दिया अब अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी आप अपना पानी साबसे डालिएगा जिस आपसे आपको चाहिए सुखा गीला सबजी चाहिए उस आपसे पानी डाल दिजिएगा दोस्तों हम थोड़ा तरी वाला बनाएंगे जोड़दार इसलिए हमने डाल दिया ये चेट पत्ता था उसको निकाल दिया आप ढ़क दूंगी इसको ढ़क के कुछ देर पकने दूंगी दोस्तों इसी प्लेट से मैं बार बार ढख ड़क ड़े हूँ कराही थोड़ा बड़ा है अब प्लेट मैंने छोटा था इसलिए वदल दिया था अब दोस्तों पांस मिनिद बाद देखिए ये आलू सीज गिया है अब मैं इसमें पनीर डाल दूंगी क्योंकि पनीर डाल के ज़्यादा देर चलाना नहीं होता है नहीं तो पनीर तूट जाता है दोस्तों ये आधा किलो पनीर था और आधा किलो मतर था और करीब आधा किलो ही आलू था ये दोस्तो आड़ लज दने के खाना रोटी खा लेंगे दोस्तो सब्जी बन गया मेरा अब मैं प्लेट में परस परस रही हूँ देखिए दोस्तों ये सबजी आप आलू के रोटी के साथ परोठा के साथ नान के साथ किसी भी के साथ खा सकते हैं चावल के साथ भी खा सकते हैं तरी वाला सबजी है बहुत टेस्टी बना है देखिए दोस्तों लाजबब बना है आप लोगों भी बनाईए खाईए और कॉम बारोखो धन्नवाद दूसरे वीडियो में फिर मिलेंगे